हेलो फ्रेंड्स, मोगरे का plant ज़्यादातर गर्मियों में फूल देता है। इसके सफ़ेद रंग के छोटे फूल बहुत प्यारे होते हैं, साथ ही इसकी खुशबू भी। मोगरे का plant अच्छी तरह से ग्रो करे तो इसके लिए अपने गमले की मिट्टी को एसिडिक रखना होगा। जब मिट्टी एसिडिक होगी तो plant को अच्छा न्यूट्रिशन मिलेगा और ग्रो करता है, साथ ही अच्छे फूल भी लगते हैं। मिट्टी को एसिडिक बनाने रखने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं फिटकरी का। महीने में एक बार plant में फिटकरी का पानी ज़रूर डालें, इससे plant को पोटेशियम मिलता है। फिटकरी से मिट्टी का पीएच लेवल मेंटेन होता है, जिससे जब भी हम plant में कोई भी खाद पोषक तत्व देते हैं तो वह उसे आसानी से एब्जॉर्ब कर ले, कर लेता है। अगर plant में फंगस या कीड़े लग जाएं तो फिटकरी का इस्तेमाल काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। फिटकरी का पाउडर बना के उसे पानी में मिक्स करके plant में स्प्रे करें, इससे plant के सारे कीड़े व फंगस खत्म हो जाएंगे। मोगरे में ग्रोथ इसलिए भी नहीं होती है क्योंकि उसकी प्रूनिंग समय पर नहीं होती है। इस plant की पत्तियों और शाखाओं को काटेंगे तभी जाकर वहाँ पर नई पत्तियाँ व शाखाएं उगेंगी और उसमें ढेरों कलियाँ भी आएंगी। फर्टिलाइज़र के लिए एक लीटर पानी में, अम, फिटकरी और थोड़ा प्याज के छिलकों को चार पाँच घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। इसके बाद इस फर्टिलाइज़र में और इतना ही पानी मिला लें। अब इस पानी को महीने में एक बार plant में दे सकते हैं। इस तरह से plant भी अच्छा ग्रो करेगा और बहुत सारे फूल भी आते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। Thanks for watching.